तो एक बार फिर से एक और नई वीडियो में स्वागत है और एक और आपको दिख रहा होगा एक नया ताया चम चमाता हुआ बोड तो एक बार फिर से हमें एक और नया बोड लाउंच कर रहे हैं जो कि होने वाला है बिल्कुल धमाका क्योंकि ऐसा बोड कहीं पर भी अब हम आपको बताना शुरू करते हैं तो एक बेसिकली एक बैस्ट्रिबल बोड है लेकिन इस बैस्ट्रिबल बोड के साथ आपको सब्वूफर भी बिलता है तो आपको इसमें जैसे आपको 2.1 बनाते हैं अम्प्रिफायर तो आपको ज़रुत पड़ते हैं कि हमें इसमें सब्वूफर बोल्ड की भी आउटबूट मिलेगी और बैस्ट्रिबल की भी आउटबूट मिलेगी मतलब ऑगया वॉलियूमग बैस्ट्रिबल सब्वूफ़ ठीक ए तो आपको आपको यहां धीन ओप्शन बनता है यहां पर जो आप प्रिसेट देख रहे हैं यह सब वूफर का गेन बैलेंस करने के लिए आपको गेन कितना चाहिए सब वूफर में से तो इसमें आपको सारे कनेक्शन मिल जाते हैं प्लस पॉइंट एक और है इसमें कि इसमें जो सबसे बड़ा बढ़िया जो सबसे बेस्ट फीचर है वो यह है कि इसमें 78.05 भी लगी हुई है वो आपको देखेगी ने क्यूंकि काफ़ सारे लोग पता नहीं SMD components क्या होते हैं तो इसमें SMD IC भी लगी हुई है यह जो board है यह हातों से नहीं बनता है यह computerized बनता है machine में ही बन पाता है यह board क्योंकि इसमें जो component लगे हैं यहाँ पर आप देखे रहोंगे कि यहाँ पर इस तरह के components लगे हुए है जो कि शायद काफी components आप लोग ने देखे भी नहीं होगे जैसे कि यहाँ पर यह जो black color का लगा हुआ ह और यह पीछे जो है SMD IC लगी हुई है तो यह जो best variable है इसमें क्या है कि आपको Bluetooth module के लिए आटपुट मिल जाता है पांच वोल्ट का तो आपको अलग से कोई भी पांच वोल्ट का output लगाने जरूत नहीं है कोई किसी भी चीजी जरूत नहीं है ठीक है पांच वोल्ट का output यहां से लिए जो आपका module होता है कोई साभी Bluetooth module है उसको यहां से output मिल जाएगा यहां से अपको ground left right और subwoofer ठीक है subwoofer का भी आपको इसमें output मिल जाएगा यहां पर आपको AC voltage देना है DC में भी convert करनी ज़रूत नहीं है AC voltage दो direct और चलाओ इस board को यहां से आपको input देना है बस यह 3-4 छोड़ोटे connection है यह करने है और आपको subwoofer का भी मज़ा मिल जाएगा बेस्टरेबल का भी मज़ा मिल जाएगा और जिसकी quality है वो आप देखी सकते हो यहां पर 2 AC लगी हुई है ठीक है यहां पर कितने सारे PF य अब बात किरते हैं इसके connections की तो सबसे पहले हम यहां पर देंगे 120-12 AC यहां पर लिखा हुआ है 120-12 AC voltage देना है यहां पर सीधा 120-12 यहां पर देने के बाद यहां पर आपको 5V का output आना लग जाएगा यहां पर आप कर सकते हैं अपना Bluetooth module connect ठीक है और यहां से आपको देना है amplifier board में, ground, left, right या फिर सबwoofer आप stereo board है या फिर आपको जो board है तो एक board में आप सबwoofer का दे सकते हैं और एक board में best triple का दे सकते हैं इसका जो output है और यहां से आप balance करेंगे इसका जो सबwoofer का gain है कि आपको बैस कितनी जाहाँ चाहिए यह सबwoofer की volume है ठीक है यह triple की है यह आप reflection का 4040 transformer connector रखा है और यह जो हमारा new release हुआ है board यहाँ पर यह board लगा रखा है और बाकी जो है तो यहाँ पर यह setup है यह काफी बढ़िया होने वाला है अभी मैं आपको सारे connection एक बार समझा देता हूं इसके चिक है तो यहाँ पर देखे यह हमने ACDC supply लगा रखे यह इसमें board दोंगो तो यह model off हो चुका है और इसको लगा रहते हैं यह देखिए यह यह on हो चुका है पांच वोल्ड का output इसमें आता है बहुत ही बढ़िया जिसे कहते हैं आपको कुछ भी अलग से लगाने जो नहीं है सब कुछ इसी बोल्ड में A to Z ठीक है अब यहाँ पर जो है यह आउटपुट के wires है तो इसमें जो यह yellow यह brown से इसको कहेंगे brownish जो brown से wire है brownish yellow इस wire से आपको निकलता है सब्वूफर आउटपुट जो black wire है यह ground आपका common होता है यह है left और यह है right best variable का ठीक है यहाँ पर हमने model का input दे दिया है यहाँ पर इस जगा पर देखे model का input दे दि सब्सक्राइब करें तो अब हम यहाँ पर प्ले कर रहे हैं एंसे से कोई भी सौंग तो ब्लीटूस से पहले हम गनेक्टर लेते हैं फिर प्ले करके आपको दिखाते हैं कि किस तरह का इसका output आता है और बहुत ही सुल जाओ output है आपको ट्रेबल चीज ट्रेबल आईगी तो यह तो हो गया आपका बेस्टरिबल का output अब यहाँ से क्या करेंगे हम यह हमने बेस्टरिबल का जो लेफ्ट राइट था वो अटा दिया है अब यहाँ पर हम सब्वूफर वाला जो है इसके positive में लगाएंगे amplifier के में यहाँ पर अभी ground जो है common है दोनों का ground ऐसे ही connect र सब्वूफर की जो volume है वो असान मतलब clear ना रही हो क्योंकि speaker भी दूर रखा हुआ है और वो speaker है ना कि सब्वूफर है तो हम इसकी दिखिए तो इससे मिल गया आपको सब्वूफर का output आपको सब्वूफर की volume इसले नहीं आ रही है क्योंकि हमने जो है छोटा सब्वूफर ला रखा है वो ज्यादा बड़ा speaker नहीं है और उपर से सब्वूफर भी नहीं है तो सब्वूफर का बैस वो इतनी जादा नहीं दे पाता है तो यहां पर आपको मिल गया है यहां पर मिल जाता है सब्वूफर का output और यह जो दो wire बच्ची में है यह red and brown यह सारे connectors आपको स बहुत सारे चीज़े लगी हो है इसमें बहुत सारा खर्चा आता इस board को बनाने में बाकि यह जो board है यह flip card पर भी available हो चुका है अगर आप buy करना चाहते हैं हम description में link दे देंगे इस link पर जाकर click करो और सब्वूफर board मतलब यह जो bestrable board है इसको buy कर लो stock पूरा ready हो चुका ह या फिर यह जो amplifier है इसके अमने लास्ट वीडियो डाले दी और भी आमारी वीडियो जाकर check out करें बहुत सारे एक से एक बोर्ड है तो जो भी आमारी सारी वीडियो चेक आउट करेगा उसको दिखेगा कि हमर पास कितना सारा समान है बाकि अगर वीडियो अच्छे लगी हो बाकि अगर इसको बाई करना चाहते हैं तो हमें whatsapp भी कर सकते हैं या फिर flip card पर भी जाकर आप इस बोर्ड को बाई कर सकते हैं